हेलो फ्रेंड, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड, ये ओप्पो का f15 है जिसमें password lock लग गया है। तो आप यहाँ देख सकते हैं इसमें password lock लग गया है। इसमें मैंने जो password lock लगाया था वह मैं भूल गया हूँ और यहाँ पे जब मैं दूसरा password डालता हूँ तो वह रॉन्ग आता है। तो फ्रेंड, आज मैं इसका password lock unlock करके दिखाऊंगा, तो मेरे वीडियो को देखते रहिए।
Hello friends, Shivam mobile tech plus में आपका स्वागत है। मेरे चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और ऑल पे क्लिक करें। Thank you.
तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इस फ़ोन को हम लोग पावर ऑफ कर लेंगे। तो इस साइड में इसका पावर बटन है, इसे हम लोग दबा देंगे। ठीक है, अब इसे ऑफ कर लेंगे। अब हमारा फ़ोन जो है वो ऑफ हो गया। अब क्या करना है, ध्यान से देखिए। ये है वॉल्यूम अप बटन, ये है डाउन बटन और ये है पावर बटन। तो हम लोग को क्या करना है, पावर बटन को प्रेस करेंगे, उसके बाद वॉल्यूम डाउन बटन प्रेस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और दिखाते हैं कैसे करना है। तो पहले पावर बटन को हम लोग प्रेस कर दिए, उसके बाद वॉल्यूम डाउन बटन प्रेस कर दिए। जैसे यहाँ ओप्पो लिख के आएगा, पावर बटन छोड़ देंगे, पर वॉल्यूम डाउन बटन को इसी तरह से दबाए रखेंगे। जैसे यहाँ ऑप्शंस आ जाएगा तो हम लोग वॉल्यूम डाउन बटन भी छोड़ देंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा समय लग रहा है, वेट करेंगे। जैसे ऑप्शंस आएगा तो हम लोग वॉल्यूम डाउन बटन भी छोड़ देंगे। ठीक है, आ गया। अब हम लोग वॉल्यूम डाउन बटन भी छोड़ दिए। अब आपके डिस्प्ले पे इस तरह से दिखाने लगेगा। यहाँ सबसे ऊपर में लिखा हुआ है सिलेक्ट लैंग्वेज। तो हम लोग को इंग्लिश लैंग्वेज सिलेक्ट करना है, तो इंग्लिश लैंग्वेज पे हम लोग टैप करेंगे। अब यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शंस खुल गया है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे लिखा हुआ है wipe data. ठीक है, तो हम लोग को wipe data पे टैप करना है। अब यहाँ पर सबसे ऊपर में लिखा हुआ है wipe data, ठीक है, और उसके नीचे लिखा हुआ है फॉर्मेट data. तो हम लोग को फॉर्मेट data पे टैप करना है। अब यहाँ पर password मांग रहा है, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर ध्यान से पढ़िए, लिखा हुआ है प्लीज़ इंटर वेरिफिकेशन code. इसके सामने code लिखा हुआ है, प्लीज़ इंटर वेरिफिकेशन code. इसके सामने जो code लिखा हुआ है यही code को हम लोग ड्रॉ करेंगे और हम लोग का password unlock हो जाएगा। तो चलिए फटाफट ड्रॉ कर लेंगे। जैसे ड्रॉ करेंगे यहाँ पर इस तरह से लिख के आएगा। तो यहाँ पर आपको दिखेगा फॉर्मेट। तो हम लोग फॉर्मेट पे टैप करेंगे तो हमारा फ़ोन जो है wipe data factory reset होने लगेगा। तो हमारा फ़ोन जो है wipe data factory reset हो रहा है, तो वेट करेंगे यहाँ पर। अब यहाँ लिखा चुका है वाइप्ड सक्सेसफुली। अब हम लोग ओके करेंगे। जैसे ओके करेंगे हमारा फ़ोन जो है रिबूट मोड में चला जाएगा। तो यहाँ पर आपको चार से पाँच, छः से सात मिनट लग सकते हैं। तो जब तक हमारा फ़ोन खुद ब खुद स्टार्ट ना हो जाए तब तक हम लोग को वेट करना है।
फ्रेंड, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है, अगर आपको मेरा वीडियो समझ में आ रहा है तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी दबा दें, ताकि जब भी मैं ऐसे नए वीडियो लेकर आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। फ्रेंड, मेरे चैनल पर आपको मोबाइल से जुड़े बहुत सारे वीडियो मिलेंगे जिससे आप अपने मोबाइल का प्रॉब्लम का सोल्यूशन आसानी से और सरल तरीका से कर सकते हैं। फ्रेंड, hard reset कंप्लीट हो जाने के बाद अगर आप गूगल अकाउंट lock में फंसते हैं, मतलब एफ आर पी lock में फंसते हैं, तो आप मेरा अगला वीडियो जरूर देखिएगा। उस वीडियो में मैं आपको गूगल अकाउंट बाईपास करने के बारे में बताऊंगा, मतलब एफ आर पी बाईपास करने के बारे में बताऊंगा। उस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहां पे जाएं और लिंक पे क्लिक करके अपने फ़ोन का lock unlock करें। फ्रेंड, अब हमारा फ़ोन खुल गया है। अब हम लोग यहाँ लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट करते हुए स्टेप बाय स्टेप जाएंगे और अपने फ़ोन को सेटअप करके चला सकते हैं। अगर आप गूगल अकाउंट lock में फंसते हैं तो आप मेरा अगला वीडियो ज़रूर देखिएगा। मेरे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।